तो एक बार फिर से हमारे चैनल पर स्वागत है आप सबका, और आज हम infosys का agreement कैसे बनेगा उसको बता रहे हैं। तो infosys का agreement में फर्स्ट पेज जो आप देख पा रहे हैं अभी 200 रुपीज़ का agreement आप बना लीजिए, ई स्टाम्प निकालिए, ऑनलाइन भी निकल सकता है और आप जैसे चाहें आप अपने स्टेट के हिसाब से आप इसको निकालिए। फर्स्ट पेज यही रहेगा आपका ई स्टाम्प पेपर, इसमें नोटरी का साइन है, दिख रहा है आपको। और ध्यान दीजिए डिस्ट्रिक्ट नेम आपका जो भी रहेगा यहाँ रहेगा, और स्टैम्प ड्यूटी पेड बाय, तो आपका जो नाम है, आप जिस नाम से बनवाए हैं आपका नाम होना चाहिए, यानी एम्प्लॉई का नाम होना चाहिए। इसमें देखिए purpose of stamp duty paid service agreement, first party name आप infosys लिमिटेड देंगे, यहाँ पर फर्स्ट पार्टी नेम आप infosys लिमिटेड दीजिएगा। उसके बाद सेकंड पार्टी नेम आपका रहेगा, ये जी आर ए नंबर ये सब खुद से ले लेगा। यहाँ एक स्कैन करने के लिए स्कैनर मार्क रहेगा, यहाँ भी आपका नाम रहेगा जो साइन करेंगे आप, आपका सिग्नेचर रहेगा। सेकेंड पेज जो कि agreement का पहला पेज है infosys का, वो रहेगा। अब देखिए सेकेंड पेज में ध्यान दीजिए, यहाँ पर अभी बहुत सारे लोग का इंक्वायरी आ रहा था तो हम इसी हिसाब से आपको बता रहे हैं। सीरियल नंबर दिया हुआ रहेगा, कैंडिडेट आईडी आपको देना है यहाँ पर, एम्प्लॉय नंबर आपके पास अभी नहीं होगा तो मत दीजिएगा। यहाँ पे एफ वाई फाइनेंशियल ईयर 2021 और 22 है ये, ठीक है, फाइनेंशियल ईयर। इसके बाद ये देखिए डेट ऑफ ज्वाइनिंग यहाँ पर भरना है, यहाँ पर डेट ऑफ ज्वाइनिंग भरना है, राइट। ध्यान देंगे आप, अभी करंट डेट नहीं भरिएगा, ऑफर डेट के हिसाब से डेट ऑफ ज्वाइनिंग भरेंगे। नीचे चले आइए, आपका नाम रहेगा यहाँ पर फर्स्ट पार्टी में, तो यहाँ पर mister messrs Infosys limited, first जो नेम रहेगा आपका ये यहाँ पर आप लिखेंगे, कैपिटल में लिख सकते हैं और जैसे एज यूजुअल लिखते हैं लिखिएगा, कैपिटल में लिखिएगा तब भी अच्छा रहेगा। इसके बाद फादर्स नेम यहाँ पर, राइट, ये हो गया फादर्स नेम। एज यहाँ देखिए, राइट, तो यहाँ पर जो आप लिख रहे हैं, मान लीजिए कि यहाँ पे आनंद कुमार है, फादर्स का नेम कोई प्रकाश कुमार है, राइट, एज उनका कितना है, यहाँ आप एज फादर का लिखें, यहाँ पर एज अपना लिखेंगे, राइट। ये दो स्लॉट आपका दिया हुआ है। अगर ये एज नहीं भी लिखते हैं तो काम चलेगा आपका। फादर्स नेम और इसके बाद यहाँ पर एज लिख देंगे, खुद का एज लिखना है यहाँ पर, सेल्फ आपका एज लिखना है। करेंटली रिसाइडिंग एंड ये सब कुछ मतलब नहीं है, ये पढ़ लेंगे आप। सेकेंड पार्ट है श्योरिटी नेम। अगर आपके फादर श्योरिटी हैं तो यहाँ पर फादर्स नेम फिर से हो जाएगा, और नहीं तो हस्बैंड नेम होगा, जो आप देना चाहें आप दे दीजिए। डॉटर ऑफ फिर या डैड्स मदर नेम यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर मदर नेम लिखना है, ध्यान रखेंगे मदर नेम लिखना है या डॉटर्स ऑफ आपका फादर नेम यहाँ पर होगा। अगर गर्ल्स के हिसाब से हैं तो ये अलग है। मेल मतलब अगर आप मेन मैन हैं तो आप उस हिसाब से लिखेंगे, जेंडर के हिसाब से ही है। एज आप अपना लिख दीजिए, ठीक है। जो श्योरिटी का एज है वो लिखना है, ध्यान देंगे, राइट। यू यहाँ पे करेंटली रिसाइडिंग एट, ये पूरा एड्रेस यहाँ पे डालिएगा, ठीक है। ये श्योरिटी में आपके फादर ने होंगे, हस्बैंड होंगे, यही सब होते हैं, इनको ध्यान देंगे। और बाकी नोटरी भी आपको बता देगा, उसी का पेज है ये। आप नीचे चले जाएं और यहाँ पर कंपनी का साइन है ऑलरेडी, आप अपना साइन यहाँ पर कीजिए, आपके फादर या हस्बैंड का साइन यहाँ पर होगा श्योरिटी के नेम के आगे। ध्यान दीजिएगा सभी पेज पर आपका साइन होना है। देखिए ये अब सेकंड पेज है, ये नोटरी का एक स्टाम्प लगेगा यहाँ पर। यहाँ पर देखिए कंपनी सिग्नेचर, आपका सिग्नेचर यानी एम्प्लॉय का, श्योरिटी का मतलब फादर्स या हस्बैंड का जो भी हैं या मदर हैं जो भी हैं। इसके बाद थर्ड पेज देखिए, थर्ड पेज में फिर नोटरी का एक स्टाम्प है लगा हुआ, फिर से आप यहाँ साइन कीजिए, श्योरिटी का साइन रहेगा। फिर आप, आप आगे बढ़ते जाएंगे, बाकी पेज में कुछ करना नहीं आपको, company name, engineers and surety. फिर देखिए आगे, इस जगह विटनेस में एक नंबर पर आप कुछ नहीं भरेंगे, यहाँ पर कुछ नहीं भरना है, किसी का विटनेस नहीं है। विटनेस टू में जो श्योरिटी नहीं है, कोई आपका ब्लड रिलेशन है, उसका साइन करना है। और यहाँ पर विटनेस थ्री में आप किसी फ्रेंड का साइन करवा सकते हैं या ब्लड रिलेशन में भी काम चल जाएगा, लेकिन ध्यान देंगे श्योरिटी में यहाँ पर साइन नहीं होगा। श्योरिटी जो साइन कर रहे थे वो साइन नहीं करेंगे इस जगह पर।
इसके बाद कंपनी का तो साइन ऑलरेडी है, आप अपना साइन करेंगे यहाँ पर इंजीनियर के जगह पर। सिक्योरिटी में अब यहाँ पर फादर्स या मदर्स या हस्बैंड का साइन होगा। सबको चेकआउट कर दीजिए, ये देखिए ये चेकआउट सब कर दीजिए आप। उसके बाद नोटरी का स्टाम्प, यहाँ पे नोटरी का एक मुहर रहेगा, यहाँ पर भी नोटरी का मुहर रहेगा। इंजीनियर नीचे में साइन करेंगे, सिक्योरिटी फिर से नीचे में साइन करेंगे और ये पेज आपका द एंड कर जाएगा। इसके बाद एक पेज और लास्ट में बचेगा, इसको भी कुछ नहीं करना है, कंपनी, इंजीनियर, सिक्योरिटी ये साइन करके, और आपको फिर से ध्यान देना है कि यह सर्विस agreement साथ में ऑफर लेटर, ऑफर लेटर को प्रिंट करवा लीजिए, सभी पेज पर साइन करवा लीजिए, साइन कर लीजिए आप खुद से। और उसके बाद non competent agreement, non competent इसके साथ जाएगा ऑफर लेटर, उसके बाद जाएगा नॉन कम्पीट agreement, ये भी आप साइन करके भेज देंगे। साथ में एक साथ सभी पिक्चर को पीडीएफ मोड में बदल देंगे और सभी एक साथ जाएगा जहां पर सर्विस agreement को अपलोड करना है। लॉन्च पैड पर सर्विस agreement को अपलोड करना होगा, वहां पर एक साथ ये पीडीएफ बना करके भेजना है। उम्मीद है आप समझ गए होंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.